Hello to all my little champs, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ moral science का chapter number 11, beyourownboss। तो पहले हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं। तो beyourownboss का मतलब है, यहाँ से बॉडी से रिलेशन है कि जो हमारी बॉडी है हम उसकी खुद रिस्पॉन्सिबल है। Keeping our self safe. It was Saturday and the students of fifth standard were quite excited. तो वो सैटरडे का दिन था और जो स्टूडेंट्स थे वो फिफ्थ क्लास में थे आप ही की तरह, और वो क्वाइट एक्साइटेड, बहुत ही एक्साइटमेंट में थे आज के लेक्चर्स के लिए। They were going to have a special session today. The value education teacher was going to tell them something very important. तो वो उनके लिए बहुत स्पेशल सेशन था उस दिन। जो value education की टीचर है वो उनको कुछ इंपॉर्टेंट बताने वाली थी। Good morning to all. We are going to take up a very important topic for discussion today. It is important for all you to pay attention to what I say. तो वहाँ टीचर बोलती हैं कि गुड मॉर्निंग, पहले वो विश करती हैं और वो बताती हैं कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक वो डिस्कस करने वाले हैं। You have already learned about good touch and bad touch in a previous class, haven't you? तो वो क्लास के बच्चों से पूछती है कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं गुड टच के बारे में और बैड टच के बारे में on the previous class. Of course ma'am, said the students. तो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चे हैं, वो बोलते हैं of course ma'am. So let us recall the difference between good touch and bad touch. तो चलो हम फिर से रिकॉल करते हैं, रिवाइज करते हैं गुड टच को और बैड टच को। Ma'am, good touch is one which makes us feel happy and comfortable, while bad touch is one which makes us sad, scared and uncomfortable. तो एक स्टूडेंट बोलता है उन बच्चों में से, मैम जो गुड टच है वो हमें हैप्पी फील करवाता है और एक कंफर्टेबल फील करवाता है, और जो बैड टच होता है वो हमें सैड और स्केयर्ड और अनकंफर्टेबल फील करवाता है। उसमें से जो स्टूडेंट ने रिप्लाई दिया था, जो आंसर किया था, उसका नाम था मेहुल। तो गुड मेहुल। तो उसके बाद जो टीचर है वो मेहुल से कहती है, good Mehul, good and safe touch includes patting on the back, hugging and an arm around the shoulder. वो मेहुल से कहती हैं गुड एंड सेफ टच जो है, PATTING ऑन द बैक मतलब पीठ को थपथपाना, hugging and an arm around the shoulder, ये सब सेफ टच में इंक्लूड है। मतलब जब हम किसी की पीठ थपथपाते हैं, कुछ अच्छा काम करते हैं तब हग करते हैं, उससे गले मिलना, and an arm around the shoulder, जो अपना हैंड है वो उसे शोल्डर पे रखना, तो ये सब एक सेफ टच में आते हैं। Safe touch may also include touches that might hurt, like removing a splinter.
अब यहाँ SPLINTER क्या है? What is the meaning of splinter? या SPLINTER का मतलब होता है जैसे कोई वुडन चीज़ हो गई या कोई ग्लास हो गया जो आपके किसी बॉडी पार्ट में चुभ गया हो। जैसे हम कभी हमारे यहाँ मतलब कांच चुभ जाता है किसी कभी पैर में या फिर कभी कोई वुडन चीज़ है वो चुभ जाती है, तो उसे हम बोलते हैं SPLINTER। That object is called SPLINTER। तो hugging and an arm around the shoulder, safe touch में also include touches that might hurt. तो सेफ टच हम उनको भी कहते हैं वो टच जो हमें हर्ट करते हैं उनको रिमूव करना। When you remove a SPLINTER you are doing so to keep yourself fine which makes it a safe touch. तो जब हम उस SPLINTER को हटाते हैं, उस ऑब्जेक्ट को हटाते हैं, तो वो क्या एक सेफ टच है जिससे हम अच्छा फील कर सकें। तो सेफ टच क्या है? एक कंफर्टेबल फील करवाते हैं और हमें हैप्पी रखता है। Bad touch is one which hurts our body and feelings. और बैड टच क्या है? जो हमारी बॉडी को हर्ट करता है, नुकसान पहुंचाता है और हमारी फीलिंग्स को भी, like hitting, pushing, kicking, pinching etcetera. Hitting मतलब मारना, है ना, घूसा मारना टाइप्स। पुशिंग धक्का देना किसी को, किकिंग आपके लेग को यूज़ करके किसी को पुश करना, पिंचिंग मतलब किसी को नोचना। It is okay, it is okay to say no to bad और unwanted touch even if is from a familiar person. कभी कभी क्या होता है, जो हमारे रिलेटिव्स होते हैं या हमारे कोई रिश्तेदार जो होते हैं ना, जो हमारे फैमिलियर पर्सन है जिसको हम जानते हैं, हमारे फैमिलीज कोई पर्सन फैमिलीज में से ही जिसको हम जानते हैं, कभी कभी हमें उनका टच भी अनवांटेड जो टच है वो उनका अच्छा नहीं लगता, तो हम उनको मना कर सकते हैं। We can say no to them. Say no in a strong yet polite voice. तो हमेशा हमें अगर कोई फैमिली पर्सन भी हो, फैमिलीज में से भी कोई पर्सन हो आपको या फिर कोई रिलेटिव हो, अगर आपको वो टच बैड टच लग रहा है तो आप उनको नो बोल सकते हैं in a strong and a polite way. Polite मतलब एक धीमी आवाज़ में, एक स्ट्रॉन्ग वे में उनको नो बोल सकते हैं। This people this people to set personal boundaries. तो इससे क्या होता है, एक पर्सनल बाउंड्री सेट हो जाती है। But ma'am, what if father, mother और ग्रैंडपा हग्स मी और किसेस मी? तो उसमें से एक स्टूडेंट्स पूछता है कि मैम अगर हमारे जैसे फादर हैं, मदर हैं, ग्रैंडपा हैं, वो हमें हग करते, गले मिलते हैं हमसे, और अगर हमें किस करें तो? सिमरन, और जो स्टूडेंट जिसने पूछा था, क्वेरी पूछी थी, उसका नाम था Simran. When mother touches you और hugs you, how do you feel? तो टीचर अपने स्टूडेंट से पूछती है कि सिमरन ये बताओ, जब आपको आपकी मदर हग करती है, गले मिलती हैं, तो आपको कैसा लगता है? I feel good and comfortable when mother hugs me. I also feel happy and father और ग्रैंडपा हग्स मी। तो मुझे गुड और कंफर्टेबल फील होता है जब मदर मुझे हग करती हैं, गले मिलती हैं मुझसे। सिमरन ने बोला जब मुझे मेरी मदर माँ मेरी हग करती है, मुझसे गले मिलती है, तो मुझे गुड और कंफर्टेबल फील होता है। I also feel happy and when father और ग्रैंडपा हग्स मी, तब भी मुझे खुशी मिलती है जब फादर और मेरे ग्रैंडपा हग करते हैं मुझे। So now you know that touch makes us feel safe and happy is a good touch. तो वो टच जो हमें सेफ फील करवाता है और गुड फील करवाता है वो हमारा है good touch. But if someone forcefully drags you and tries to hug और किस यू, अगर कोई भी फोर्सफुली मतलब होता है ज़बरदस्ती आपको खींचता है या फिर आपको किस करने की कोशिश करता है, आपको गले में, आपसे गले मिलने की कोशिश करता है, it is not a good और सेफ टच। तो वो एक गुड और सेफ टच बिल्कुल भी नहीं है। When a bigger person touches you on a private part, जब आपसे कोई एल्डर है वो आपके प्राइवेट पार्ट को टच करता है, it is not keep us clean और हेल्दी, जो हमें क्लीन और हेल्दी नहीं रखता है। We should oppose, we should oppose such touch at all times and never allow even a family person to do so. तो हमारे जो एल्डर्स हैं या रिलेटिव्स हैं, कोई भी जाना पहचाना भी क्यों ना हो, तो जब हमें प्राइवेट पार्ट्स को टच करता है जो हमें सेफ नहीं लगता है, तो हम उसको, हमें उसके अगेंस्ट जाना चाहिए, उनसे मना करना चाहिए। A good family safety rule regarding this is that no one should touch your private part except to keep you clean and healthy. हमेशा गुड फैमिली वही है जो कि कोई भी रिलेटिव अगर आपको कोई भी अनजाना आपके प्राइवेट पार्ट्स को नहीं छू सकता, ठीक है, जब तक वो keep you clean and healthy, जब आपको, जब तक वो हेल्दी नहीं रखता। I hope you understood my point children. Yes ma'am, we will never allow anyone to give us a bad touch. फिर स्टूडेंट्स बोलते हैं कि यस मैम, अब हम किसी को भी अलाउ नहीं करेंगे कि वो हमें बैड टच करे। We will decide who will touch us और हग अस। अब हम डिसाइड करेंगे कि कौन हमें छुएगा और कौन हमसे गले मिलेगा। We have the right to say no to bad touch, but if someone forcefully does so then what should we do? अब स्टूडेंट्स पूछते हैं कि हम मना कर देंगे, नो बोल देंगे बैड टच के लिए, बट अगर हमें कोई फोर्सफुली करता है, फोर्सफुली मतलब होता है ज़बरदस्ती करता है, तो तब हमें क्या करना चाहिए? Varun, if someone forcefully does that, you may shout or call for help in a loud manner and run away from that place. अगर ऐसा कोई करता है फोर्सफुली या ज़बरदस्ती जब करता है तो हमें वहाँ क्या करना चाहिए? चिल्लाना चाहिए। शाउट मतलब होता है चिल्लाना चाहिए। कॉल फॉर हेल्प, किसी को हेल्प के लिए बुलाना चाहिए इन अ लाउड मैनर, चिल्ला के, and run away from that place, और उस जगह से चले जाना चाहिए। You may even bite that person, आप उस पर्सन को काट भी सकते हो if required for your safety.
And one more important thing, never keep incidents of bad touch a secret. और सबसे इम्पोर्टेंट वाली बात क्या होती है कि जब भी आपको कोई बैड टच करता है तो आपको अपनी, आप जिस पे ट्रस्ट कर सकते हो, आप उनको ये बता सकते हो कि आपके साथ क्या हुआ, या फिर आपको किसी ने बैड टच अगर किया तो आपको हमेशा वो सीक्रेट नहीं रखना चाहिए, किसी को जिस पर आप ट्रस्ट करते हो उसको बताना चाहिए। Always report them to your parents और elders who you rely upon. हमेशा रिपोर्ट करना चाहिए आपके पेरेंट्स को या फिर आपके एल्डर्स को जिसको आप, जिस पे आप भरोसा कर सकते हो। रिलाई अपॉन मतलब ट्रस्ट कर सकते हो। There is also a law called Protection of Children from Sexual Offences Act. तो यहाँ पे एक लॉ भी है, उसे हम बोलते हैं Protection of Children and from Sexual Offences Act, which is meant to punish those who intend to harm you और give you a bad touch. तो जो आपको बैड टच करता है, वैसे गवर्नमेंट ने एक लॉ बना रखा है Protection of Children from Sexual Offence Act, तो उस एक्ट के ज़रिए, उस लॉ के अंडर जो भी आपको बैड टच करता है उसको पनिश किया जाएगा। You may call the helpline number, और अगर आपके, आप कॉल कर सकते हो तो आप one zero nine eight, nine eight six eight, two three five zero seven seven पे भी कॉल कर सकते हो। और access the e box to register your complain, और आप कंप्लेन भी करवा सकते हो। Sure ma'am, we will always remember what you said for keeping our self safe. Children, before I wind up, I would like you to take a note of the following safety rules which you should always follow. तो वो बोलती हैं टीचर्स, जब मैं ख़त्म, वाइंड अप मतलब होता है फिनिश करना, जब मैं फिनिश कर रही हूँ तो लास्ट में वो चाहती हैं कि कुछ सेफ्टी रूल्स जो हैं वो स्टूडेंट समझें। फर्स्ट रूल क्या है हमारा, it is not right to touch someone else private body parts. किसी और की प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को छूना अलाउ नहीं है, वो सही नहीं है। It is not right for someone to touch his her own private body parts in front of you. आपके सामने अगर कोई भी अपने बॉडी पार्ट्स को, अपने प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को टच करता है तो वो भी सही नहीं है। It is not right for someone to ask you to touch his her private parts. अगर आपसे कोई कहता है कि उसके जो प्राइवेट बॉडी पार्ट्स है उसको टच करने के लिए, तो वो भी बिल्कुल भी सही नहीं है। It is not right for someone to ask you to take your clothes off except if they are a doctor helping you to see if you are sick और हर्ट। अगर आपको डॉक्टर के छोड़, डॉक्टर को छोड़ के अगर कोई भी आपसे कहता है आपके क्लोथ्स को उतारने के लिए, आपके क्लोथ्स को ऑफ करने के लिए, तो वो भी सही नहीं है।
instead of a doctor. अगर वो आपको, आप जैसे आपकी तबीयत ख़राब हो जाती है और आप कहीं लग जाती है, इंस्टीड ऑफ अ डॉक्टर अगर कोई कहता है आपको क्लोथ्स ऑफ करने के लिए तो वो सही नहीं है, वो गलत है। It is not right for someone to take photos of you और someone to show photos videos of people without the clothes on. जब कोई, अगर ये बिल्कुल भी सही नहीं है, अगर कोई आपको कोई फ़ोटोज़ या वीडियोज़ दिखाता है जिसमें क्लोथ्स ऑफ हों, तो ये सब सही नहीं है। If someone touches you in the wrong way, अगर आपको कोई रॉन्ग वे में टच करता है तो आपको क्या करना चाहिए? तो first point is say no in a strong and polite manner. आपको नो कहना चाहिए, मना करना चाहिए in a strong and polite manner. Tell the person you don't like to be touch, और उनसे बोलो कि आपको वो टच पसंद नहीं है। Get away fast, run away from that place and never ever stay alone with that person again. आपको जल्दी से वहाँ चले जाना चाहिए, वहाँ से और उस प्लेस से चले जाना चाहिए। उसके बाद उस इंसान के साथ कभी भी नहीं अकेले रहना चाहिए। Call for help and believe in yourself, you didn't do anything wrong. और हमेशा हेल्प के लिए किसी को बुलाना चाहिए और ख़ुद में बिलीव रखना चाहिए कि आपने कुछ भी गलत नहीं किया। Inform about the incident of bad touch to your parents और any other elderly person who you trust. जिस पे आप विश्वास करते हो, भरोसा करते हो, जिस पे आपको ट्रस्ट है, आपको उनको इन्फॉर्म करना चाहिए about the bad touch. Don't keep any secrets which makes you feel sad और अनकम्फर्टेबल। आपको कभी भी सीक्रेट्स नहीं रखना चाहिए, कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए जो आपको सैड और अनकम्फर्टेबल फील करवाता हो। Okay children, thanks for listening to me attentively and follow the safety rules to avoid any kind of exploitation और अब्यूज़ इन द फ्यूचर। तो जो, अ, टीचर है वो लेक्चर वाइंड अप कर देती है और बच्चों को थैंक्स बोलती है उनको सुनने के लिए। Unfortunately some familiar adults may abuse the trust you place on them. Stay away from such people always. हमेशा हमें उन लोगों से दूर रहना चाहिए जो आपके ट्रस्ट का फ़ायदा उठाए, गलत फ़ायदा उठाए। अब हम कुछ एक्सरसाइजेस देखते हैं ओरल। तो यहाँ पे हम कुछ एक्सरसाइज करेंगे। पहले हम करेंगे first, which evil in the society is on rise today. तो कौन सा ईविल, ये क्या है क्वेश्चन, कौन सा ईविल है जो सोसाइटी में फैल रहा है और इंक्रीज हो रहा है। तो इसका आंसर है incidents of child abuse are on a rise in today's society.
अब हम सेकंड करते हैं, what can we do to check this evil. तो हमें क्या करना चाहिए जिससे हमें पता चले कि वो बैड टच है या गुड टच। तो इसका आंसर है we should understand what is right for us and what is not. We should know the difference between good touch and bad touch to check this evil. अब हम करते हैं टिक दी करेक्ट ऑप्शन। तो फर्स्ट वन क्या है हमारा, you are the boss of your own. A option है नेबरहुड मतलब पड़ोसी, मार्केट प्लेस मतलब किसी मार्केट प्लेस के, या बॉडी के। तो हम किसके बॉस हैं? खुद के, बॉडी के। जो हमारी बॉडी है उस पर सिर्फ हमारा हक है। अब हम सेकंड देखते हैं, which subject did the teacher in the lesson taught. तो कौन सा सब्जेक्ट टीचर स्टडी करवा रही थी? इंग्लिश, फिजिक्स और वैल्यू एजुकेशन। तो it was a B option, value education. अब हम करेंगे true false. Write T for true and F for false statement. Patting on the back is considered to be safe touch. मतलब पीठ जब वो कोई थपथपाता है तो वो क्या सेफ टच है? तो यस। जब हम कुछ अच्छा काम करते हैं, यहाँ पे PATTING का मतलब होता है पीठ को थपथपाना। जब आप कुछ अच्छा काम करते हो तब आपको लोग ब्लेस करते हैं, आपकी पीठ को थपथपाते हैं। It is okay to accept a bad touch from a family person. क्या ये सही है कि आपकी कोई रिलेटिव है या आप जिसको आप जानते हो वो आपको बैड टच कर रहा है तो आपको उसको एक्सेप्ट करना चाहिए? तो इसका आंसर है फॉल्स, कभी भी नहीं। आपको हमेशा उसको नो करना चाहिए, मना कर देना चाहिए। अब हम थर्ड करते हैं, no one should be allowed to touch a private body parts except to keep us clean and healthy. किसी को भी अलाउ नहीं होता ना हमारे प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को टच करना except keep us clean and healthy, जब तक वो हमें सही नहीं लगता है ना। तो इसका आंसर है true. We should never hide the incidents of bad touch और कीप देम अ सीक्रेट। हमें कभी भी ऐसे बैड टच के इंसिडेंट्स को हाइड नहीं करना चाहिए। तो इसका आंसर है true. We should strongly say no to people who want to give us bad touch. हमें हमेशा नो बोल देना चाहिए जो हमें बैड टच करता है, है ना। तो उसका आंसर है ट्रू। अब हम करते हैं फिल इन दी ब्लैंक्स। तो फिल इन दी ब्लैंक्स का फर्स्ट है fill in the blanks dash touch may also include touches that might hurt like removing a splinter. तो इसका फर्स्ट आंसर क्या है? सेफ। अब हम सेकंड देखते हैं, saying no helps to set dash boundaries. तो इसका आंसर है पर्सनल।
पर्सनल बाउंड्री सेट हो जाती है नो करने से। We can access help line number one zero nine eight to get help under which act. तो यहाँ पे हमें एक्ट लिखना है, protection of children from sexual offences act. तो ये एक्ट है जिसका हेल्पलाइन नंबर है 1098। अगर आपको कोई भी बैड टच करता है तो आप इस नंबर का यूज़ कर सकते हैं। अब हम फोर्थ करते हैं, if someone touches you in a wrong way call for help and dash in yourself. अगर आपको कोई रॉन्ग गलत तरीके से टच करता हो तो आपको क्या करना चाहिए, हमेशा मदद के लिए किसी को बुलाना चाहिए और ख़ुद में बिलीव रखना चाहिए। तो इसका आंसर है बिलीव इन योरसेल्फ। फिफ्थ करते हैं, don't keep any dash which makes you feel sad and uncomfortable. तो हमें क्या सीक्रेट्स, कभी भी सीक्रेट्स नहीं रखने चाहिए, कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए जो हमें सैड फील करवाता है और अनकंफर्टेबल फील करवाता है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन मैं आपको अगली वीडियो में करूँगी, वरना ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। ओके, सो, uh, मैं आपको वर्ड मीनिंग्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी। So thank you, thank you for cooperating with me and keep smiling. Thank you.